Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Access की है और एक हमारे viewer है जिन्होंने ये comment किया है कि Sir, क्या calculated जो data type आप यूज़ कर रहे हैं Microsoft Access 2016 2019 में उसमें क्या today नाम का कोई function है जो हम directly calculated data type में use करें तो चलिए आपको यही दिखाऊंगा आज यहां से view पे चलते हैं, अब यह design view पे आगए हम, यह देख सकते हैं यहां पर ri id, तो इसे मैंने primary की रखा है और यहां पर date and time data type बना लिया है ठीक है, अब यह date and time data type बना लिया हमने, यहां पर एक field create करते हैं हम calc नाम से और यहां पर हम check करते हैं यहां से चलते हैं calculated पर और यहां पर आपको function दिखाए पड़ेगा इसी function पर प्लिक कर दिए, double click जैसे क्लिक करेंगे तो नीचे building function दिखाए पड़ेगा, यह आपको दिखाए पड़ा होगा इसी पर प्लिक कर दिए, अब यहां पर आपको अलग-अलग function दिखाए पड़ेंगे, conversion, date and time, financial, instruction, math, program flow और tax तो हमें कहा जाना है, date and time पर जाना है, double click कर दिए अब यह सारे date and time function है, आप देख सकते हैं इसको यह सब date and time function है, तो यह एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, जारा यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर एक default value आपको मिल जाती है, यहाँ पर देखिए यह default value मिल रहा है, तो यहाँ पर is equal to now formula आप यूज कीजिए, यह देखिए, यहाँ पर now आ चुका है, यह इस तरीके से use कर लीजिए आप, और इसको close करके bracket को और यहाँ से specific कीजिए, और इसे yes कर दीजिए, तो अगर पहले से नहीं बर रखेंगे, तो यह भी detail आएगी, तो यहाँ पर देख सकते है, date and time दोनों आ रहा है, अगर मैं यहाँ पर कुछ और date enter करता हूँ, यहाँ से choose करता हूँ, देखिए, यहाँ से अगर मैं choose करता हूँ, कोई और date, तो यहाँ पर देखिए, date and time दोनों आ जाएगा, ठीक है, फिर यहाँ से choose करता हूँ, कुछ और, तो यहाँ पर भी आएगा, ठीक है, फिर यहाँ से choose करता हूँ, तो यहाँ पर कि बारामीनट कि और यहां पर सेकेंड भी ещё्ट जा रहा है आप देख सकते हैं यह तो यह अगर मैं यहां पे ट्यूज करता हूँ तो यहां कि 17 बज की बारा मिनट फीस तो हो एफ हिस तरह नहीं हो गया फिर यहां पर आता हूं यहां से 18 या 19 इसकुछ भी कर देता है इसको तो यहाँ पर दिखिए यहाँ पर 37 सकेंड हो गया यह सकेंड के इसाफ तो चेंज भी होता जाएगा यह अपने अपने रिफ्रिश करता जाएगा 45 सकेंड हो गया ठीक है लेकिन ब्यूल्ट इन टूडे फॉंक्शन नहीं होता है Microsoft Access में यह बात clear है ठीक है आप calculated से भी जा करके और ब्यूल्ट इन अगर आप चाहते है ब्यूल्ट इन मिल जाए आपको तो ब्यूल्ट इन नहीं मिलेगा clear है ना I hope के वीडियो अच्छी लगेगी अगर यह वीडियो पसंद आया तो आप उसे share कर सकते हो और अक साती कोई और भी सवाल हो तो आप उसे पूछ सकते हैं कि for watching this video